हेलो दोस्तों, Comics Talk With Vijay में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त विजय कुमार और हम यहाँ करते हैं कॉमिक्स से रिलेटेड ढेर सारी बातें। दोस्तों, ऐसे फेस टू फेस आप मुझे पहली बार इस वीडियो में देख रहे हैं क्योंकि शायद कुछ ऐसी बात हुई कि मुझे लगा कि मुझे फेस टू फेस वीडियो बनानी चाहिए। दोस्तों, मैं इस बारे में बात करना चाहता हूँ क्योंकि आज एक यूट्यूब वीडियो में मैंने देखा कि बहुत अच्छी यूट्यूब चैनल ने ये कहा कि अगर आपको कॉमिक्स पढ़ना है तो आपको ज़्यादा पैसे खर्चे करने पड़ेंगे। मुझे लगा कि शायद इस बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है और, और किसी वीडियो के माध्यम से मैं ऐसा नहीं बोल सकता और मैंने सोचा मैं फेस टू फेस वीडियो बनाकर आपको बोलूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक समय था जब नाइनटीन सिक्सटी या नाइनटीन सेवेंटी के दशक में ये कहा जाता था कि कॉमिक्स सिर्फ अमीर बच्चों के लिए है और गरीब बच्चे इसे नहीं पढ़ सकते हैं। उसके बाद कई सारी कॉमिक्स पब्लिकेशन आई और सही मूल्य में, सही रेट में हमें कॉमिक्स उपलब्ध कराई जा सकी। इसके बाद राज कॉमिक्स, मनोज कॉमिक्स, बहुत सारी कॉमिक्स पब्लिकेशन मतलब सभी के अंडर की कॉमिक्स निकालती रहीं और सभी बच्चे उसे पढ़ सकते थे, जो कि हमारे जैसे बच्चे थे, क्योंकि हम ज़्यादा महंगी कॉमिक्स से नहीं पढ़ सकते थे और भाषा की भी दिक्कत थी, ज़्यादा इंग्लिश कॉमिक्स भी नहीं पढ़ सकते थे, हिंदी कॉमिक्स में ही हमें पढ़ना होता था, हिंदी कॉमिक्स ही। इसके बाद जब आज का डेट है, जब कॉमिक्स लोग बहुत कम पढ़ रहे हैं और ऐसे समय बहुत सारी कॉमिक्स पब्लिकेशन आ रही हैं, अच्छी कॉमिक्स पब्लिकेशन है, मैं ये नहीं कहता कि गलत कॉमिक्स मतलब बुरी हैं या जैसे भी आप कह सकते हो, मतलब अच्छी कॉमिक्स पब्लिकेशन है और लेकिन उनके रेट हाई हैं। जैसे कोई एक सीरीज़ निकलती है, उनके सात आठ पार्ट बनते हैं, दस पार्ट बनते हैं, चार पार्ट बनते हैं और उनके रेट होते हैं ढाई सौ रुपये पर कॉमिक्स के, पर पार्ट के रेट ढाई सौ रुपये, दो सौ रुपये। मतलब सोचिए अगर आ, अगर हम लेना चाहें, जैसे कलेक्टर एडिशन भी बनता है, चार पांच कॉमिक्सों का भी अगर कलेक्टर एडिशन बनेगा तो वो अगर दो सौ रुपये पर कॉमिक्स है, पांच कॉमिक्स लेंगे तो आप हज़ार रुपये होते हैं। तो क्या कोई middle class, lower middle class, middle class में भी कई सारे क्लासिफिकेशन होते हैं, upper middle class, lower middle class, तो क्या लोअर मिडिल क्लास कोई व्यक्ति उसे ख़रीद पाएगा? आप चाहे कितना भी अच्छा कंटेंट दे दो, आप आर्ट वर्क बढ़िया रखो, आप पेजेस बढ़िया रखो, ग्लॉसी पेजेस रखो, लेकिन क्या ऐसा हो पाएगा कि कोई व्यक्ति हज़ार रुपए में एक कॉमिक्स ख़रीद पाए? मुश्किल है ना। और हर आदमी तो कॉमिक्स पढ़ नहीं पाएगा। फिर यही बात हो जाती है कि जिसके पास पैसे हैं वही कॉमिक्स खरीद, मतलब कॉमिक्स भी अब अमीरों की चीज़ हो गई।
आम आदमी ख़रीद नहीं सकता उसे, कॉमिक्स अमीरों की चीज़ हो गई। तो ये तो गलत है ना मेरे हिसाब से। मैं, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं ये नहीं बोल सकती सभी लोग ऐसा सोचें, सबको ग्लॉसी पेजेस चाहिए, कुछ नॉर्मल पेजेस भी चाह सकते हैं। पर मेरा कहना है कि कॉमिक्स में जैसे मूवीज़ हैं, मूवीज़ में आप स्टोरी को देखिए, आप स्टार देखेंगे और अच्छे अच्छे बड़े बड़े स्टारों की मतलब एकदम घिसी पटी स्टोरी में कई पिक्चरें हिट हो जाती हैं। किसके कारण होती हैं? हमारे कारण होती हैं, क्योंकि हम उन पिक्चरों को देखते हैं। किस कारण? मतलब स्टार्स के कारण, उनके कारण हम पिक्चर को देखते हैं, उन स्टार्स के कारण, और उन स्टार्स की पिक्चरें हम हिट करते हैं। वैसे ही कॉमिक्स से भी हैं, अगर स्टोरी सही है तो क्या फ़र्क पड़ता है कि कैसे पेजेस हैं, चाहे ग्लॉसी पेजेस हों चाहे नॉर्मल पेजेस हों। अब बात करते हैं रेट की। ये एक नॉर्मल मिडिल क्लास आदमी के लिए जब आप एक कॉमिक्स ख़रीदते हैं, चलो डेढ़ सौ की हो गई, दो सौ की हो गई, जैसे राज कॉमिक्स में हम ऑनलाइन ख़रीदते थे, सीधा मैं राज कॉमिक्स की ही बात करता हूँ, मैं पाँच सौ से ऊपर, पाँच सौ तक ही आप ऑनलाइन में ख़रीद सकते हैं, मतलब पाँच सौ से नीचे नहीं ख़रीद सकते। और अगर आपको डाक खर्च बचाना है तो सौ पचास की और कॉमिक्स से ख़रीदिए, तो उसके बाद आपके डाक खर्च फ्री हो जाते हैं। मैंने भी कई बार कॉमिक्स से ली, तो डाक खर्च बचाने के लिए या पाँच सौ मुझे कॉमिक्स एक लेनी होती थी, पर पाँच सौ का आंकड़ा पार करने के लिए मुझे तीन चार कॉमिक्स, चार पाँच कॉमिक्स ऐसी लेनी होती थी जो मुझे पढ़नी नहीं होती थी, लेकिन मुझे लेनी पड़ती थी। तो अब आप बताइए, अब उसके कारण कई बार क्या होता था कि मैं दो तीन महीने तक कॉमिक्स नहीं ख़रीद पाता था, उसके बाद इकट्ठा ख़रीदता था, तब तो वो सही लगता था। आ, लेकिन फिर भी जेब ये बात नहीं मानता है, जेब में ये भारी पड़ता था। और क्या बताएं, मतलब मेन प्रॉब्लम तो यही थी। ये मैं अपनी बात बता रहा हूँ आपको, और अधिकतर लोगों की ये प्रॉब्लम होगी। देखिए, शौक़ अपनी चीज़ है, शौक़ देख और सपने ये आप इग्नोर कर सकते हो, लेकिन ज़रूरत इग्नोर नहीं कर सकते। आपका दो टाइम खाना खाना आपका ज़रूरत है, और एक फ़ाइव स्टार होटल पे खाना खाना वो आपका शौक़ है, आपका सपना है। लेकिन आप शौक़ और सपने को एक बार साइड रख सकते हो, लेकिन वो दो टाइम खाना तो आप खाओगे। तो कॉमिक्स भी शौक़ है, आपकी ज़रूरत नहीं है, इस बात को आप मानते ही होंगे। तो अगर किसी कॉमिक्स इंडस्ट्री को आगे बढ़ना है तो उसे रेट भी वाजिब रखने होंगे और हर जगह वो पहुंचाना होगा। ज़रूरी नहीं है कि ऑनलाइन में सब हो जाए, और ऑनलाइन में भी अगर है तो ये बंदिशें ना हों कि आपको इतने अमाउंट तक का ही लेना पड़ेगा तब तो आप ले सकते हैं, ये बंदिशें ना हों।
ये मेरा सोचना है। आप बाकी आप लोग क्या सोचते हैं वो कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताएं। तो मैं ऐसा सोचता हूँ कि ऐसा होना चाहिए। और भी उसमें बातें ये बताई गई कि कई यूट्यूबर्स जो हैं और कई लोग जो हैं पुरानी कॉमिक्सों पर ध्यान देते हैं, उनकी बात करते हैं, लेकिन नई कॉमिक्स पब्लिकेशन की कोई बात नहीं करता। तो अब एक बात बताइए, बचपन से हमने राज कॉमिक्स को पढ़ा, मनोज कॉमिक्स को पढ़ा, डायमंड कॉमिक्स पढ़ा, तो नई कॉमिक्स पब्लिकेशन के आने पर हम उन्हें बुरा बोलकर नई कॉमिक्स पब्लिकेशन की तारीफ़ करें तो क्या ये सही है? गलत है ना? ऐसा तो होना नहीं चाहिए। ठीक है, नई कॉमिक्स पब्लिकेशन भी अच्छा काम कर रही हैं, लेकिन उनकी तारीफ़ की जाए, ना कि पुराने कॉमिक्स पब्लिकेशन की बुराई की जाए। भाई कमियां कहाँ नहीं होती, सब जगह होती हैं। आप कितने भी अच्छे से समझदार से समझदार व्यक्ति को ले लें या किसी भी बड़े कंपनीज़ को ले लें, सब में कुछ न कुछ कमियां रहती ही हैं। इससे कोई मतलब नहीं कह सकता कि किसी में कमी नहीं हो सकती। सब लोग सर्वगुण संपन्न हैं, पूरा फुल फर परफेक्ट हैं, कोई नहीं कह सकता। तो ये तो है, कमियां तो सब में रहती हैं। तो जैसे मैं हूँ, मैं मेरा मेरी यूट्यूब चैनल में पुराने comics, Raj comics, Manoj comics और भी कई कॉमिक्सों की बात होती है, नई कॉमिक्स पब्लिकेशन की बात नहीं होती। तो राज कॉमिक्स पुराने कॉमिक्स पब्लिकेशन में इतने सारे कंटेंट हैं, इतने सारे सब्जेक्ट हैं, नई कॉमिक्स पब्लिकेशन तक आऊँ कैसे? पुराने में ही इतनी सारी चीज़ें मैं नहीं बना पाता हूँ। कई यूट्यूब चैनल जो दोस्त भाई हैं वो भी नहीं बना पाते हैं, जो बहुत सारे कॉमिक्स से रिलेटेड यूट्यूब चैनल जिन्होंने चला रखा है वो नहीं बना पाते हैं। तो नई कॉमिक्स पब्लिकेशन तक आए कैसे? भाई क्या होता है, यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि मुझे यूट्यूब चैनल बनाना है, पैसे कमाने हैं। पैसा ज़रूरी है, लेकिन इसके साथ मैं ये चाहता हूँ कि कॉमिक्स जो लोग भूल चुके हैं वो याद करें, उन्हें फिर से याद करें, फिर से पढ़ें। जो लोग पढ़ना छोड़ चुके हैं वो फिर से पढ़ें, ताकि लॉकडाउन में ये चीज़ बहुत सारी लोगों के साथ हुई, उन्होंने फिर से कॉमिक्स पढ़ना शुरू किया। तो मैं चाहता हूँ कि वो दौर फिर से आए। हो सकता है मुश्किल है, नामुमकिन लगे, लेकिन कोशिश तो कर सकते हैं ना, कोशिश करने में क्या हर्ज है। तो यही मैं चाहता था। ये कुछ बातें थी अंदर की। मैं आज अपने दोस्त के पास आया था, ये मेरे दोस्त का गांव है, आ, मतलब बहुत अच्छा व्यूज़ है। तो ऐसे समय में बहुत शांत सा वातावरण था, तो मैंने सोचा कि आज एक वीडियो यहीं पर बनाई जाए और एक फेस वीडियो भी मैं सोचा यहाँ पर बनाया जाए। आपने देखा है फेस वीडियो, मतलब कई लोग दोस्त मेरे कहते हैं कि आप तुम फेस वीडियो क्यों नहीं बनाते। भाई अगर फेस वीडियो बनाएगा तो ज़्यादा चैनल को ग्रोथ मिलेगी, वो सर्च में आएगी। लेकिन फेस वीडियो बनाने लायक तो ना तो मेरे पास सेटअप है, ना ऐसा कोई व्यूज़ है मेरे घर के आसपास कि मैं फेस वीडियो बना सकूं, और इतना ज़्यादा फेमस चैनल भी नहीं है मेरा <laughs> जिससे कहा जाए कि मैं वीडियो बनाऊं। मतलब मेरा ये सोचना मेरा ये सोचना है कि अभी समय है, अब जैसे ही चैनल अच्छा ग्रो होगा तो मैं फेस वीडियो भी बनाऊंगा। और और भी कई लोगों के क्वेश्चन था, ये क्यू एन ए नहीं है पर फिर भी मैं क्या वीडियो बना रहा हूँ तो सोच रहा हूँ कि आपको बताते चलूँ कि साउंड की कुछ प्रॉब्लम आती है, तो वो भी यही कारण है कि नहीं आ पाती। अगर मेरा सेटअप अच्छा रहे, मैं घर फैमिली के साथ हूँ तो कई बार ये दिक्कतें होती हैं। सवेरे बनाता हूँ तो भी दिक्कतें होती हैं और रात को बनाता हूँ तो भी दिक्कतें होती हैं, और दिन में अगर जैसे आज फ्री है, आज छुट्टी है, तो बच्चे हैं वो लोग परेशान करते हैं, वो उस कारण नहीं बन पाता है। तो इसीलिए अधिकतर कोशिशें यही रहती हैं कि जैसे सब शांत वातावरण रहे वहाँ पर मैं बना सकूँ और खाली रहे तब बना पाता हूँ। और ये भी है कि प्रॉपर टाइम भी नहीं दे पाता हूँ क्योंकि ड्यूटी भी है, जॉब में भी हूँ, तो एक दिन छुट्टी मिलती है, आज संडे के दिन आज छुट्टी रहती है, तो आज कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बना सकूँ। एक बात ये है। और कई दोस्त ये भी कहते हैं कि हॉलीवुड या जो मूवीज़ होती हैं, आयरन मैन, स्पाइडर मैन, इन सब पर भी वीडियो बनाओ, तो ज़रूर आने वाले समय पर वो भी बनाऊंगा और उन पर भी वीडियो बनाकर आपको ज़रूर दिखाऊंगा। और भी कई जो विदेशी कॉमिक्स हैं, मार्वल कॉमिक्स हैं, डीसी कॉमिक्स हैं, उनके करेक्टर पर भी वीडियो बनाने की प्लानिंग है मेरी, उन पर भी मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। और साथ ही कॉमिक्स के रिव्यूज़, उन पर भी वीडियो बनाने की प्लानिंग है, उस उन पर भी वीडियो बनाया करूँगा। और सुपर हीरो ओरिजिन तो चल ही रही हैं, इसके साथ जो साइड किक हैं उन पर भी ओरिजिन में बनाया करूँगा। और इसके साथ ही जो सुपर विलन हैं उन पर भी पूरी प्लानिंग है, वो वीडियो में बनाऊंगा आगे जाकर। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। बस जाते जाते ये कहना चाहूँगा कि किसी भी कॉमिक्स इंडस्ट्रीज को हम ही खड़ा करते हैं और हम ही उसे डुबा भी देते हैं। कहने की बात नहीं है, पर क्योंकि अगर हम कॉमिक्स पढ़ेंगे नहीं, अगर हम कॉमिक्स ख़रीदेंगे नहीं, तो पब्लिशर क्यों कॉमिक्स प्रिंट कराएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा कॉमिक्स पढ़ेंगे, उन्हें ख़रीदेंगे, मांग आएगी तो उन्हें भी लगेगा कि हाँ, क्योंकि ये भी एक बिजनेस है। अगर उन्हें मुनाफा नहीं लगेगा तो इतने सारे पैसे कॉमिक्स प्रिंट करने में, छापने में जो लगते हैं, वो क्यों करें। कॉमिक्सों का कम होने का कारण यही है क्योंकि मांग कम हो गई है, और मांग इसलिए कम हो गई क्योंकि कॉमिक्स एक मनोरंजन का साधन है और मनोरंजन के साधन बहुत सारे हो गए हैं। तो कॉमिक्स इंडस्ट्री को भी यही चाहिए कि वो अपने स्तर को थोड़ा बढ़ाएं।
ये लोगों को याद दिलाएं कि हम अभी भी हैं, Proper Branding करें। जैसे हर comics, Marvel comics, DC comics पर Proper Branding होती है। Superman, Spiderman, Batman, Iron Man, Captain America के स्टिकर, पोस्टर से लगे हुए बैग्स, टी शर्ट वगैरह सभी आपको दिखेंगे मार्केट में। पर आपने कभी देखा है Nagraj या Doga या Super Commando Dhruv का स्टिकर या उसके टी शर्ट दिखें? मतलब कुछ लोगों के पास दिखते हैं पर हर किसी के पास नहीं। समाप्त करते हैं क्योंकि आ, बारिश होने वाली है। आ, मिलते हैं अगले वीडियो में। जल्द ही फिर से आपसे कभी फेस टू फेस मुलाकात होगी। और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, अपनी राय बताएं कि जो मैंने कहा आप उससे कितने रिलेट करते हैं, कितना मानते हैं उस बात को, या आपके भी मन में कोई बात है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।